नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Study4Win में। और आज के इस वीडियो में मैं डिस्कस करने वाली हूँ आपसे कुछ क्वेश्चंस जो बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, क्योंकि आप जानते हैं कि आपकी जो साइकोलॉजी है उसमें जो जीन पियाजे का टॉपिक है वो कितना ज़्यादा इम्पोर्टेंट टॉपिक है। तो जीन पियाजे ने जो भी आपको बताया है, जो संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत दिया है, उस सिद्धांत से बनने वाले कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जिनको आज मैं इस वीडियो में डिस्कस करने वाली हूँ। मुझे पूरी उम्मीद है ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल रहने वाला है, इसलिए प्लीज़ इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा और वीडियो पसंद आने पे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं हम आज का अपना टॉपिक। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि जीन पियाजे ने संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत दिया था, तो उससे संबंधित प्रश्नों को हम डिस्कस करने वाले हैं। और अगर आप नोट्स चाहते हैं तो ये दिया हुआ नंबर है 9496369356, इस नंबर पर आप कांटेक्ट करके हमसे नोट्स ले सकते हैं। पहला पॉइंट या पहला क्वेश्चन इसमें यहाँ पर आपका ये बनता है कि संज्ञानात्मक विकास के क्षेत्र में महत्वपूर्ण सिद्धांत है। तो अगर हम संज्ञानात्मक विकास के क्षेत्र में महत्वपूर्ण सिद्धांतों की बात करें तो इसमें आपके यही सिद्धांत आते हैं, जैसे कि आपका हो गया जीन पियाजे का सिद्धांत, वाइगोत्स्की का सिद्धांत और ब्रूनर का सिद्धांत। ठीक, ये तीन सिद्धांत जो हैं वो संज्ञानात्मक विकास के क्षेत्र में बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण सिद्धांत हैं। अगर संज्ञान की बात आती है, ज्ञान की बात आती है, तो उस जगह पर आपके ये तीनों सिद्धांत बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। इन तीनों पे मैं वीडियो बना चुकी हूँ, तीनों पे lecture video, descriptive video available है। आप प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पर आपको ये तीनों थ्योरीज मिल जाएंगी। आगे बढ़ते हैं, अगला पॉइंट यहाँ पर निकल कर क्या आता है, अगला क्वेश्चन यहाँ पर निकल कर क्या आता है कि बालकों के संज्ञानात्मक विकास का जो सिद्धांत है, ठीक है, कॉग्निटिव थ्योरी जो है उसको किसने दिया या किसने प्रस्तुत किया। तो इसमें आपका आंसर यही हो जाएगा कि ये किया है जीन पियाजे ने। ठीक, बालकों के संज्ञानात्मक विकास का जो सिद्धांत है वो किसने दिया है, वो दिया है जीन पियाजे ने। नेक्स्ट क्वेश्चन अगर यहाँ पर हम देखें तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आ रहा है कि जीन पियाजे की मनोवैज्ञानिक विचारधाराओं को किस नाम से संबोधित किया गया। तो जो जीन पियाजे की मनोवैज्ञानिक विचारधाराएं हैं उनको विकासात्मक मनोविज्ञान के नाम से संबोधित किया गया, क्योंकि संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत है तो उसमें विकासात्मक मनोविज्ञान उसको बोला गया। नेक्स्ट है यहाँ पर संज्ञानात्मक विकास से क्या तात्पर्य है। ठीक, तो संज्ञानात्मक विकास क्या होता है कि हम पढ़ते आ रहे हैं जीन पियाजे का संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत, संज्ञानात्मक विकास, तो क्या है संज्ञानात्मक विकास? संज्ञानात्मक विकास है चिंतन में गुणात्मक परिवर्तन होने से। ठीक, हमारे चिंतन में, हमारी सोच में, समझ में जितना परिवर्तन होता जाए, और परिवर्तन किस दिशा में, एक सही दिशा में, सकारात्मक दिशा में, साथ ही साथ गुणात्मक रूप में, ठीक। यानी कि जब हमारा जो चिंतन है वो गुणात्मक रूप से परिवर्तित होता जाए तो उसी को हम संज्ञानात्मक विकास कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीन पियाजे द्वारा बाल विकास के किन अवस्थाओं का अध्ययन किया गया? तो जीन पियाजे ने बाल विकास की शैशवावस्था से लेकर किशोरावस्था तक अध्ययन किया है, क्योंकि उन्होंने आपकी जो चार अवस्थाएँ बताई हैं उसमें आपका ज़ीरो से दो, फिर दो से सात, सात से ग्यारह, ग्यारह से पंद्रह, तो वो पूरा उन्होंने क्या किशोरावस्था तक को कवर अप किया है, ठीक। तो उन्होंने शैशवावस्था से किशोरावस्था तक अध्ययन किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आपका है, संज्ञानात्मक विकास को किसने जाननिक ज्ञान मीमांसा के रूप में स्वीकार किया है? अगर ये क्वेश्चन आता है तो इसका आंसर आपका हो जाएगा जीन पियाजे। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और कई बार लोग गलत करके आते हैं जब ऑप्शन में वो देखते हैं जीन पियाजे है, वाइगोत्स्की है, ब्रूनर है, तो वहाँ पर वो कई दूसरे ऑप्शंस लगा आते हैं, जबकि इसका सही आंसर क्या है? जीन पियाजे है। जाननिक ज्ञान मीमांसा के रूप में स्वीकार किया है तो आंसर हो जाएगा जीन पियाजे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, पियाजे के अनुसार बच्चा अमूर्त स्तर पर, ठीक, चिंतन, बौद्धिक क्रियाएं और समस्या समाधान किस अवस्था में करने लगता है? ये cgtet में पूछा गया क्वेश्चन है 2011 में, ठीक। तो अमूर्त स्तर पर अगर बात की जा रही है चिंतन की, बौद्धिक क्रियाओं की, समस्या समाधान की, तो कब करने लगता है? औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था के दौरान, जो कि आपकी 11 से 16 वर्ष तक होती है, ठीक। अगला क्वेश्चन है, बच्चों में बौद्धिक विकास की विशेषताओं की पहचान किसके द्वारा की गई? बच्चों में बौद्धिक विकास की विशेषताओं की पहचान किसके द्वारा की गई? तो संज्ञानात्मक विकास के बारे में बताया है, जीन पियाजे द्वारा की गई। जीन पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक विकास के अंतर्गत मूर्त संक्रिया काल किस आयु स्तर के बच्चों में होता है? तो किस आयु स्तर के बच्चों में होगा मूर्त संक्रियात्मक अवस्था आपकी? सात से ग्यारह वर्ष, ठीक। आगे है अगला क्वेश्चन, जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास किस अवस्था को ज्वार भाटा काल कहा जाता है? जो जीन पियाजे का संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत दिया गया है उसकी किस अवस्था को ज्वार भाटा काल कहा जाता है? तो जो आपकी संवेदीगामक अवस्था होती है, यानी संवेदनात्मक बुद्धि विकास की अवस्था, इसको हम कहते हैं ज्वार भाटे का काल। अब आप लोगों को कमेंट सेक्शन में जाकर ये बताना है कि संवेदी जो बुद्धि अवस्था है उसका आयु काल कितना है, कितने से कितने वर्ष तक आपकी संवेदनात्मक गामक अवस्था या संवेदात्मक बुद्धि विकास की अवस्था या संवेदी अवस्था होती है, ठीक। ये आपको कमेंट सेक्शन में अपना उत्तर टाइप करना है, ठीक। देखते हैं कितने लोग इसका सही जवाब दे पाते हैं।
ज्वार भाटे का काल बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा गया है कि ज्वार भाटे का काल किसको कहा जाता है, ठीक, इसको अच्छे से याद कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास को कितने वर्गों में विभाजित किया गया है? तो बिल्कुल नो डाउट चार भागों में विभाजित किया गया है। नेक्स्ट है, संज्ञानात्मक विकास की अवस्थाएँ स्तर कौन-कौन से हैं? तो बिल्कुल आपको पता है, पहला है संवेदी क्रियात्मक काल, ठीक है, उसके बाद दूसरा है पूर्व संक्रियात्मक काल या प्राक्रियात्मक काल, फिर तीसरा है मूर्त संक्रियात्मक काल या स्थूल या ठोस संक्रियात्मक अवस्था, और चौथी है आपकी औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, बालक अपने ज्ञानेंद्रियों के द्वारा ध्वनियों, स्पर्श और गंध के द्वारा ज्ञान अर्जित करता है, यह अवस्था है। यह कौन सी अवस्था है? तो यह है संवेदी क्रियात्मक अवस्था, यानी जब उसे संवेदना होती है ध्वनि के प्रति, स्पर्श के प्रति, गंध के प्रति, इसके द्वारा जब वो ज्ञान अर्जित करता है तो ये होती है संवेदी क्रियात्मक अवस्था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संवेदी पेशीय अवस्था सेंसरी मोटर स्टेज में शिशु का विकास कितनी उप अवस्थाओं से होकर गुजरता है? तो शिशु का विकास छह उप अवस्थाओं से होकर गुजरता है। अगला क्वेश्चन है, पियाजे के संज्ञानात्मक विकास सिद्धांत के अनुसार संवेदी क्रियात्मक अवस्था होती है, कौन सी होती है? तो जन्म से दो वर्ष की होती है। अगला क्वेश्चन है, पियाजे के संज्ञानात्मक सिद्धांत की किस अवस्था में पलटावी गुण आ जाता है? ठीक, यानी ट्रेट्स ऑफ रिवर्सिबिलिटी कब हो जाता है? तो वो होता है ठोस संक्रियात्मक अवस्था में। अगला क्वेश्चन है, पियाजे के औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था की अवधि कितनी है? तो इसकी अवधि है 11 से 15 वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नियमीकरण की अवस्था किस अवस्था को कहा गया है? तो जो आपकी मूर्त संक्रियात्मक अवस्था है उसको नियमीकरण की अवस्था कहा गया है, यानी इस अवस्था में बालक अपने कुछ नियम बनाता है और उन नियमों का पालन करता है। तो मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, ये अवस्था नियमीकरण की अवस्था कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, संज्ञानात्मक विकास की किस अवस्था में बालक तार्किक चिंतन की प्रक्रिया प्रारंभ कर देता है? तो मूर्त संक्रियात्मक काल जो होता है संज्ञानात्मक विकास की किस अवस्था में, तो तार्किक चिंतन की यदि बात आ रही है तो इसका प्रारंभ आपका मूर्त संक्रियात्मक अवस्था में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संज्ञानात्मक विकास के किस स्तर में अधिकांश गणितीय अवधारणाओं का विकास होता है?
तो इसका आंसर आपका हो जाएगा मूर्त संक्रिया काल। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं ये, इनको आप ज़रूर अच्छे से याद कर लीजिए क्योंकि इनमें से मैं कहूँगी एक या दो क्वेश्चंस हर एक एग्ज़ाम में पूछा जाएगा, हर एक एग्ज़ाम में, तो आप इसको बहुत अच्छे से याद कर लीजिए। अगला क्वेश्चन है, पियाजे के अनुसार विकास की पहली अवस्था के दौरान बच्चा सबसे बेहतर सीखता है। तो कौन सी होगी विकास की पहली अवस्था? इंद्रिय प्रयोग के द्वारा, ठीक है, यानी इंद्रियों का जब प्रयोग करता है इंद्रियगामक अवस्था, उसके द्वारा सबसे बेहतर सीखता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, स्विट्जरलैंड के जीन पियाजे द्वारा क्षेत्र में महत्वपूर्ण योगदान दिया गया। किस क्षेत्र में महत्वपूर्ण योगदान दिया गया? तो बाल मनोविज्ञान के क्षेत्र में दिया गया। अगला क्वेश्चन है, बाल मनोविज्ञान में अध्ययन किया जाता है। तो बिल्कुल बालक के जन्म के पूर्व यानी गर्भावस्था से लेकर किशोरावस्था तक का अध्ययन किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, किस अवस्था में खेल, अनुकरण, चित्र का निर्माण और भाषा के माध्यम से जानकारी को एकत्रित करता है? तो जो पूर्व संक्रियात्मक अवस्था होती है इसके द्वारा खेल, अनुकरण, चित्र आदि का निर्माण और भाषा के माध्यम से जानकारी को एकत्रित करता है। अगला है, पूर्व विद्यालय अवस्था किसको कहा जाता है? तो जो आपकी पूर्व संक्रियात्मक अवस्था होती है उसी को पूर्व विद्यालय अवस्था कहा जाता है। ये क्वेश्चन अच्छा है। अगला है आपका, जन्म से दो वर्ष तक के काल को क्या कहा जाता है? तो बिल्कुल इसे कहा जाता है संवेदी क्रियात्मक काल या संवेदी गामक अवस्था। अगला क्वेश्चन है, पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक विकास के चरण में बच्चा वस्तु स्थायित्व को प्रदर्शित करता है। तो किस चरण में? पूर्व संक्रियात्मक चरण में, ठीक है, ये याद कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, पूर्व संक्रियात्मक काल में आने वाली संज्ञानात्मक योग्यता क्या है? तो वो है लक्ष्य उद्दिष्ट व्यवहार की योग्यता, यानी कि पूर्व संक्रियात्मक काल में बच्चे को अपने लक्ष्य के बारे में पता चल जाता है। अगला है, पियाजे के अनुसार विकास को प्रभावित करने में निम्नलिखित कारकों में से महत्वपूर्ण भूमिका होती है। तो सबसे महत्वपूर्ण कारक क्या है? भौतिक विश्व के साथ अनुभव, यानी जो हमारे आसपास की चीज़ें हैं उनके साथ अनुभव, ठीक।
नेक्स्ट है, पियाजे के अनुसार बच्चों का चिंतन वयस्कों से किसमें भी ना होता है बजाय इसके। तो पियाजे के अनुसार जो बच्चों का चिंतन है वयस्कों से प्रकार में भी ना होता है बजाय मात्रा के। मतलब कि पियाजे के अनुसार बच्चों का जो चिंतन होता है उसका कोई प्रकार नहीं होता है, बस वो एक लिमिट में ही चिंतन करते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, बालकों के चिंतन में वस्तुनिष्ठता और वास्तविकता की भूमिका अधिक बढ़ जाती है, कैसे? तो औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था में, यानी अवस्था का नाम पूछा जा रहा है कि किस अवस्था में बालकों के चिंतन में वस्तुनिष्ठता और वास्तविकता की भूमिका बढ़ जाती है, यानी वो वास्तविक चीज़ों के बारे में चिंतन करने लगते हैं, इमेजिनरी नहीं, वास्तविक दुनिया से अपने ज्ञान को जोड़ते हैं, तो वो होती है औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था। अगला है, बालकों में लाक्षणिक कार्य मुख्य रूप से दो क्रियाओं द्वारा होते हैं। वो दो क्रियाएं क्या-क्या हैं? वो है अनुकरण एवं खेल। ठीक, अगला है आपका, पियाजे के प्राक्रियात्मक चिंतन का महत्वपूर्ण साधन किसे माना है? तो पियाजे ने संकेतों को और चिन्हों को प्राक्रियात्मक चिंतन का महत्वपूर्ण साधन माना है। अगला है, जीन पियाजे की विकास की संकल्पनाएँ कौन-कौन सी हैं? तो <clears throat> जैसे स्कीमा की अगर हम बात करें तो स्कीमा में आपके दो आ जाएँगे, साधारण स्कीमा और जटिल स्कीमा। फिर है सात्मीकरण, समायोजन, उसके बाद साम्य धारण। अगला है, जीन पियाजे में किसी बच्चे के विचारों में नए विचारों का समावेश हो जाने क्यों कहा है या क्या कहा है? ठीक, तो किसी बच्चे के अंदर विचारों का समावेश पूरी तरीके से हो जाए, यानी कि उसके माइंड में हर चीज़ सेटअप हो जाए, इसको उन्होंने क्या कहा है? इसको उन्होंने कहा है सात्मीकरण या आत्मसातीकरण। कहीं कहीं पर आपको ऑप्शन में आत्मसातीकरण भी लिखा हुआ दिखाई देगा, तो आप इसे भी टिक कर सकते हैं। और अगर आपके ऑप्शन में सात्मीकरण लिखा हो तो आप इसे भी टिक कर सकते हैं, दोनों ही एक ही चीज़ है। अगला है, बौद्धिक विकास में आत्मसात्यकरण, ठीक है, में कौन सी अन्य प्रक्रिया पियाजे के अनुसार महत्वपूर्ण होती है? तो जो समंजन की प्रक्रिया है वो अत्यंत महत्वपूर्ण होती है, अकोमोडेशन। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन है आपका, पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के चरणों के अनुसार इंद्रिय गामक अवस्था जो है आपकी, जिसे हम संवेदी प्रेरक अवस्था भी कहते हैं, किसके साथ संबंधित है? ये आपका ctet 2012 में आया हुआ क्वेश्चन है।
तो ये किसके साथ संबंधित है? इसका संबंध है अनुकरण, स्मृति और मानसिक निरूपण के साथ। तो फ्रेंड्स, ये थे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो आपके जीन पियाजे से रिलेटेड थे, क्योंकि जीन पियाजे बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, हर एक एग्ज़ाम में पूछा जाता है, जिसमें भी साइकोलॉजी आती है उसमें जीन पियाजे ज़रूर पूछा जाता है। और ये सारे क्वेश्चंस आपको वीडियो देखने के बाद पता चल गया होगा कि कितने ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं और आपके लिए तैयार करना कितने ज़्यादा ज़रूरी है। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा, ये आपके लिए लाभदायक भी रहा होगा, इसलिए वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल भी मत जाइएगा। It's my humble request. और अगर आप मुझे फॉलो करना चाहते हैं तो आप मुझे किसी भी सोशल साइट पे फॉलो कर सकते हैं, ट्विटर, फेसबुक या फिर इंस्टाग्राम पर। हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारे सोशल साइट की लिंक दी होती है, आप वहां से हमें फॉलो कर सकते हैं। तो दोस्तों, नोट्स के लिए आपके पास नंबर अवेलेबल है, एक बार और बता देती हूँ, नंबर है 9496369356। इस नंबर पे कांटेक्ट करके आप हमारे स्पेशल नोट्स पा सकते हैं, साथ ही साथ हमारे स्पेशल ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं और ctet या किसी भी तरीके के कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आप बहुत अच्छा प्रदर्शन कर सकते हैं। तो दोस्तों, फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। मिलती हूँ अपने अगले वीडियो में एक और अच्छे से टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।